नमस्कार दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जीरो को हाइड करने का excel में एक जबरदस्त तरीका। क्या है कि मतलब अगर मुझे यहाँ पे कुछ भी फार्मूला, यहाँ पे अगर मैं जीरो लिखूं तो वो जीरो को जो है excel सीट के अंदर किस तरह से हाइड करेंगे वो पूरा डिटेल में देखने वाला हूँ। ठीक है, तो वो जो जीरो को हाइड करने का जो मेन थिंग है वो जो है हम लोग को यूज कब होता है, देखिए अगर मैं चाहता हूं कि ये सीट का जो डेटा जो है वो सेकेंड सीट में जो है ऑटोमेटिक चला जाए, ठीक है, तो उसके लिए जो है हम लोग क्या करेंगे, जैसे कि यहाँ पे जो है सीट वन है और यहाँ पे अगर यहाँ पे सेकेंड सीट, यहाँ पे मैं इक्वल टू फार्मूला डालूंगा और ये जो सेकेंड नंबर का जो ए रो है, ये जो सेकेंड नंबर का ए रो है, मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ और एंटर प्रेस किया तो देखिए जो यहाँ पे भी चेक लिखा हुआ है तो यहाँ पे भी चेक लिखा हुआ है। ठीक है, अगर मैं इसी फार्मूला को थोड़ा आगे की ओर ड्रैग करूं तो देखिए वो फार्मूला जो ऑटोमेटिक ड्रैग होता चला गया। ठीक है, अगर मैं इसको ड्रैग किया तो वही फार्मूला ड्रैग हो गया आगे की ओर। देखिए यहाँ पे इज ब्लैंक है, इज, इज नंबर है, इज ब्लैंक है, इज स्ट्रिंग है और यहाँ पे चेक है। सेम थिंग यहाँ पे भी लिखा हुआ है। ठीक है, तो अगर मैं इसी फार्मूला को फिर से सेलेक्ट किया और इसको जो है पकड़ के नीचे की ओर ड्रैग कर दिया तो देखिए जैसे जैसे मैं इसको थोड़ा सा फ्रंट बड़ा कर लेता हूं ताकि आपको आराम से दिखे। ठीक है, इसको मैं थर्टी कर लेता हूं। ओके, तो इस कंडीशन में क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है। मैं इसको और भी क्या कर ला, ओके देखिए क्या हो रहा है, यहाँ थोड़ा डिजाइन भी कर दिया, कलर भी डाल दिया। तो यहाँ पे जो फार्मूला ड्रैग किया हूँ, ठीक है, जहां जहां यहाँ पे जो है एम्प्टी सेल है, ये जो है एम्प्टी सेल है, इसमें कुछ भी लिखा हुआ नहीं है। Cell number six A, six A जो है यहाँ पे क्या है, एम्प्टी है। तो यहाँ पे देखिए सिक्स ए, यहाँ पे जो एम्प्टी सेल था वहां पे जीरो आ गया है। ठीक है, यहाँ पे जो है एम्प्टी दिखा रहा है और यहाँ पे भी जो है एम्प्टी है, लेकिन यहाँ पे कुछ टेक्स्ट है, इस सेल के अंदर कुछ टेक्स्ट है, फार्मूला लगे हुए हैं जो कि यहाँ पे एम्प्टी है। ठीक है, तो ये सारा जो एम्प्टी है फार्मूला लगा हुआ है, इसमें जो एम्प्टी दिखा रहा है, तो इस सेल में भी देखिए एम्प्टी दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पे जो है जीरो आ रहा है। जीरो कहाँ पे आ रहा है आपको, जो जो सेल यहाँ पे एम्प्टी था, यहाँ पे भी देखिए ये सेल एम्प्टी है, तो यहाँ पे भी आपको जो है जीरो मिल रहा है। ठीक है, तो अगर मैं बात करूं इसी सेल को, यहाँ पे देखिए ये नाइन नंबर रो है, रो नंबर नाइन के नीचे जो है पूरा सेल जो है एम्प्टी है, यहाँ जीरो जीरो लिखा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए नाइन नंबर के बाद पूरा एम्प्टी है, जीरो जीरो लिखा गया। तो यहाँ पे क्या हो गया, हमने फार्मूला अप्लाई किया कि मतलब उस सीट से अगर कोई भी डेटा जो है यहाँ पे फार्मूला के थ्रू ला रहे हैं तो ये जहाँ पे जीरो जीरो आ रहा है। मैं चाहता हूं कि ये जीरो जीरो यहां से हट जाए, मतलब इसमें से जितना भी एक्स्ट्रा जीरो आया इसमें नहीं रहे।
उसके लिए क्या करेंगे, क्या काम करेंगे, तो आपको मैं वही चीज बताने वाला हूं। सबसे पहले आप क्या करो, जहां तक आपको सेलेक्ट करना है इस सेट को जो है सेलेक्ट कर लीजिए। ओके, सेलेक्ट करने के बाद आप इसका जो है फॉर्मेट सेल में जाइए। कहाँ जाना है, यहाँ देखिए फॉर्मेट सेल है, आप यहाँ से जो है फॉर्मेट सेल में जा सकते हो, इधर आप जो है यहाँ पे भी क्लिक करके फॉर्मेट सेल में जा सकते हो। तो मेरा मकसद है फॉर्मेट सेल में जाना, आप कहीं से भी जाओ फॉर्मेट सेल में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फॉर्मेट सेल आ गया। अब फॉर्मेट सेल में एक ऑप्शन आता है कस्टम का। ओके, कस्टम में आप जाइए। कस्टम में जाने के बाद यहाँ पे जनरल लिखा हुआ, तो आप यहाँ पे लिख दो जीरो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डालिए सेमी कॉलम, ओके। उसके बाद डालिए माइनस जीरो, फिर से डालिए जीरो, ओके, फिर से डबल सेमी कॉलम, ओके। उसके बाद लिख दीजिए एट द रेट। क्या लिखा मैंने, zero semicolon minus zero double semicolon, उसके बाद एट द रेट, और इसको कर दिया मैं ओके। तो देखिए जहां जहां जीरो था वो सारा जीरो जो यहां से चला गया। अभी इस सेल में कुछ भी जीरो नहीं बचा है, ठीक है, जीरो यहां से हाइड हो चुका। अगर फिर से यहाँ पे इस सेल में देखिए, यहाँ मनोज सेल नंबर नाइन है, मनोज यस यस लिखा हुआ है, इसके नीचे यहाँ पे देखिए मैं कुछ और लिखता हूँ, फोर्टी फाइव लिख रहा हूँ, और यहाँ पे आप कुछ भी लिख दीजिए। तो देखिए क्या हो रहा है, ये सारा चीज जो है ये इसमें देखिए ऑटोमेटिक अपडेट हो चुका है। लेकिन आप जो है पहले जीरो दिखा रहा था, वो जीरो जो है यहाँ पे नहीं दिख रहा है। तो जीरो को किस तरह से सेल के अंदर से रिमूव करते हैं वो आपको पता चल गया है, ठीक है। और नेक्स्ट मैं और भी बात करता हूं, नेक्स्ट मैं क्या बात करता हूं, देखिए जीरो को तो मैं यहां से रिमूव कर लिया, एक और तरीका बताता हूं जीरो रिमूव करने का। ये तो फर्स्ट तरीका बताया जिसमें कि हमने क्या किया था, इसको मैंने सेलेक्ट किया था, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद जो है आप जो है फॉर्मेट सेल में गए थे, फॉर्मेट सेल में जाने के बाद आपने क्या किया था, ये फॉर ये डाला था। मैं इसको फिर आपको कॉपी करके दिखा रहा हूं, ठीक है। क्या डाला था मैंने यहाँ पे, मैं लिख देता हूँ, इसको डिलीट करके वही क्या डाला मैं, ओके मैं डाला था, देखिएगा ध्यान से देखिएगा क्या डाला था, zero semicolon minus zero double semicolon at the rate, इतना ही लिखा था, जिसके चलते जो आपका जो पूरा सेल जो है जीरो में कन्वर्ट हो गया था, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, उस कस्टम सेल को यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ पे जो है मैं इसको जनरल कर दे रहा हूँ। तो आप जैसे ही जनरल करोगे देखो सारा जीरो जो है ऑटोमेटिक फिर से यहाँ पे आ चुका है। दूसरा तरीका, सेकेंड वे मैं बताता हूं कि सभी जीरो को किस तरह से इस सीट से हाइड किया जाए, जीरो को किस तरह से हटाया जाए, ठीक है। तो उसके लिए देखिए क्या करना है। उसके लिए आप क्या करो, ये सीट है, इस सीट का जो फाइल है, फाइल पे जाइए और यहाँ ऑप्शन है, ठीक है, ऑप्शन में जाइए।
ऑप्शन में जाने के बाद एक पॉपअप विंडो जाएगा इस तरह से, ओके। पॉपअप विंडो यहाँ पे आ गया। आने के बाद पॉपअप विंडो जाने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है आपको एडवांस का, ठीक है। तो आप यहाँ पे एडवांस पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप एडवांस पे क्लिक करोगे तो ये सीट को जो है इसको थोड़ा कर्सर को डाउन कर लो, ठीक है। डाउन करने के बाद जो है यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा। क्या ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे? Display option for this work और यहाँ पे display option for this work sheet, ठीक है। तो ये जो हमारा वर्क सीट है, इस सीट का नाम क्या है देखिए यहाँ पे सीट कितना है, थ्री नंबर दिखा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको जो है एक पॉपअप विंडोज के अंदर लिखा हुआ है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ, display option for this sheet, और यहाँ पे सीट नेम दिया हुआ है सीट थ्री करके, ठीक है। और इस सीट थ्री के अंदर जो है यहाँ पे एक ऑप्शन आता है show zero in cell that have zero value, दिख रहा है। और यहाँ पे जो है ट्रिक लगा हुआ है, ट्रिक लगा हुआ है तो मतलब यहाँ पे जो है टिक जैसे लगा हुआ तो देखिए जो भी वैल्यू रहेगा यहाँ पे जीरो दिख रहा है, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जो टिक लगा हुआ है show zero value in that cell zero having, ये सेल को जो अनचेक कर देता हूँ, ठीक है। ये सेल को टिक को हटा दिया। अभी देखिए इसको ओके कर दिया, देखिए कमाल हो गया, सारा जीरो का जीरो जहां पे जीरो था यहाँ पे सब भी जो है ऐड हो गया, कुछ भी जीरो यहाँ पे नजर नहीं आ रहा है। कैसा है, सभी जीरो गायब हो गया, कुछ भी नहीं बचा, ठीक है। आपने क्या किया, कैसा किया देख लिए। फिर से मैं दिखाता हूँ क्या किया। यहाँ पे जीरो नहीं है, अभी इसमें जीरो आ जाएगा। कैसे आएगा, मैंने ऑप्शन में गया, फाइल में ऑप्शन, ऑप्शन में यहाँ पे पॉपअप विंडोज आया, ठीक है। पॉपअप विंडोज में जाने के बाद एडवांस, ओके। एडवांस में जाने के बाद कहाँ जाना है मुझे, इस सीट को पूरा डाउन चले जाएंगे और डाउन में आपको मिलेगा क्या, यहाँ डिस्प्ले ऑप्शन, क्या है, display option for this workbook sheet, ठीक है। Display option for this worksheet, sheet three, जो भी आपका यहाँ पे नाम दिया हुआ है इस नेम में। और यहाँ पे अभी देखिए जीरो नहीं दिख रहा है, ठीक है। मैं ये कर रहा हूँ show a zero cell in having zero value, इसको जो मैं टिक कर दे रहा हूँ, जैसे मैं टिक कर दिया और इसको ओके प्रेस कर दिया, देखिए सभी सेल में जो है जीरो ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो इस वीडियो में मैंने क्या सीखा, आपने क्या सीखा कि सेल के अंदर जीरो वैल्यू को किस तरह से हाइड करते हैं, किस तरह से उसको शो करते हैं। मैंने इस वीडियो के माध्यम से टू वे बताया, दो तरीका बताया कि excel के अंदर जीरो वैल्यू को किस तरह से शो करते हैं और हाइड करते हैं। आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। अगर कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, ठीक है। या आपको कुछ न्यू टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, ठीक है। और आप चाहते हो कि मैं आपके प्रोजेक्ट में आपके साथ काम करूं तो उसके लिए आप मेरे चैनल का मेंबरशिप ले लीजिए और ज्वाइन बटन पे क्लिक करके आप ज्वाइन कीजिए, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही और मिलते हैं कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।